तो दोस्तों, आप अगर Hyundai की गाड़ी लेने के लिए सोच रहे हो और आपके मन में कोई भी डाउट है कि Hyundai का आफ्टर सेल सर्विस कैसा है, तो आप ये वीडियो ज़रूर देखना। मैंने आठ साल के लिए Hyundai Grand i10 Sportz use किया है, 2015 मॉडल मैंने 2015 में लिया था और I think I am well qualified to give a proper feedback on Hyundai after sale service in India.
Car buying experience से लेके एकदम लास्ट सर्विस तक मुझे बहुत ही अच्छा लगा Hyundai का सर्विस। 2015 में मैंने जब ये कार लिया था तब ये कार मुझे एकदम परफेक्ट वैल्यू फॉर मनी लगा था मार्केट में। पर्सनली तो मुझे ये कार बेचने का मन ही नहीं था क्योंकि ये मेरा फर्स्ट कार था और इसके साथ एक इमोशनल अटैचमेंट भी था। बट हमारे जैसे मिडिल क्लास लोगों के लिए दो कार मेंटेन करना तो बहुत टफ हो जाता है। तो जब मैंने होंडा सिटी बुक किया तो इसको मैंने एक्सचेंज भी मैंने कराया होंडा शोरूम के साथ ही। Hyundai के जो भी बेस्ट सेलिंग Cars है इंडिया में, ग्रैंड आई टेन ले लो, आई ट्वेंटी ले लो या तो क्रेटा, वेन्यू, सारे actually value for money car है। अगर आप देखेंगे तो उस बजट में जो फीचर्स आते हैं और जो कार के लुक्स आते हैं एकदम बेस्ट होते हैं। आठ साल के बाद भी देख सकते हैं कि कार कितना अच्छा लग रहा है देखने में। आप गेस करें कि ये कार मैंने कितने में बेचा। वो कार सेलिंग के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा।
Hyundai का जो सर्विस है एकदम टॉप नॉच है, at least in cities, because I am living in Mumbai और मुंबई में उनका जो सर्विस है बहुत ही अच्छा होता है। कस्टमर्स के कोई भी जो कंप्लेन है, कंप्लेन को लोग बहुत सीरियसली लेते हैं। ऐसा नहीं है कि उनके साथ छोटा मोटा आर्गूमेंट ना हुआ हो, बट ऐसा है कि वो लोग कोई भी अगर आप कंप्लेन करते हैं तो उसको बहुत सीरियसली लेते हैं और वो लोग ऐसा चाहते हैं कि आप उनको बेस्ट फीडबैक दें, आप उनको बेस्ट रेटिंग दें और बेस्ट रेटिंग पाने के लिए वो लोग सर्विस भी बहुत अच्छा देते हैं। मैंने मुंबई में काफ़ी अलग अलग सर्विस सेंटर में Hyundai का सर्विसिंग मैंने करवाया अपनी गाड़ी की, ट्राई करने के लिए कि कौन सा अच्छा है। मुझे लगभग एक दो जगह को छोड़ के बाकी सारे जगह में सर्विसिंग उनका बहुत ही टॉप नॉच लगा है। जो सर्विस पर्सनस रहते हैं वो लोग बहुत ही प्रॉपर फीडबैक देते हैं आपके कार के ऊपर, आपके पैसा कैसे कम खर्चना वो भी वो लोग देखते हैं। तो डेफिनेटली I will suggest कि अगर आप Hyundai के Cars देख रहे हो और आपके मन में at least after sale service को लेकर कोई भी डाउट है तो आप अपने मन से वो डाउट को आप बिल्कुल हटा सकते हैं। आप ब्लाइंडली जाके Hyundai के कार खरीद सकते हैं। ऑफकोर्स वो अलग चीज़ है कि Hyundai की जो कार की क्वालिटी है, फीचर वाइज आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, that is all together a different kind of scenario. But अगर आपने कार ऑलमोस्ट फाइनल कर लिया और आपके मन में बस डाउट है कि आफ्टर सेल सर्विस कैसा है, तो आप तो ज़रूर Hyundai के साथ जा सकते हैं। दूसरी चीज़ है, अगर आप हैचबैक के बात करते हैं तो मैंने तो Grand i10 Sportz जो है मैंने आठ साल चलाया। मुझे लगता है ये one of the best hatchback है इन इंडियन मार्केट अगर फीचर्स वाइज देखेंगे। ठीक है, Hyundai के कार सेफ्टी वाइज इतने अच्छे नहीं होते, बट अगर आप एंट्री लेवल कोई भी हैचबैक देखेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि Grand i10 से कोई भी बढ़िया कार है आज के दिन में इंडियन मार्केट में। अगर आप कॉस्ट वाइज देखेंगे, आ, उसका माइलेज वगैरह देखेंगे, फीचर्स देखेंगे, गाड़ी के लुक देखेंगे, तो सब कुछ मिला के एक बहुत ही प्रॉपर अच्छा पैकेज है। मैंने इस गाड़ी को आठ साल ऑलमोस्ट चलाया, मैंने बहुत एंजॉय किया उसका ड्राइव। मैंने काफ़ी बार लॉन्ग ड्राइविंग भी किया है, मुझे कोई भी इश्यूज नहीं आए In terms of comfort and all. तो रिसेंटली मैंने ऑफकोर्स होंडा सिटी मैंने लिया है और उसका भी मैं uh, जो आफ्टर सेल सर्विस है होंडा के इंडिया में और in terms of comfort and quality Honda City कैसी है वो भी मैं फीडबैक ज़रूर शेयर करूँगा। बट अगर when it comes to Grand i10 then I definitely recommend कि आप ये ज़रूर देख सकते हैं अगर आपके बजट सात से आठ लाख के आसपास हो।
मुझे तो एक एंट्री लेवल की बहुत ही अच्छा फैमिली कार लगती है। ये फ़ोटो मैंने लास्ट डे निकाला था जिस दिन मैंने कार बेचा था। मेरा बच्चा भी इमोशनल हो गया था कार बेचने के टाइम में, मैं भी ऑफकोर्स इमोशनल हो गया था।
तो this car is definitely going to be a value for money for you. तो आई थिंक आप ज़रूर जा सकते हैं अगर आपके बजट में ये कार बैठ रहा है तो।